तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Windows 10 October 2018 update version 1809 की अगर आपको को यह OS डाउनलूड करना है तो नीचे लिंक में मेरे website का description रहेगा जिसके अंदर आप यह ISOs डाउनलूड कर सकते हैं यह Microsoft का 6th feature update है Windows 10 के लिए जो की 2015 में launch हुआ था हला कि Spring Creators update जो इससे पहले Fast Ring and Creators के लिए आया था उसके अंदर कुछ नए features और थे जो की इस final version में नहीं हैं यह जितने भी updates है इस आर ओल quality of life improvements उसके जो सबसे साथ important नए features हैं उसके बारे में हम लोग अभी बात करेंगे अगर आप लोग यह सारे features जानना चाहते हैं कि क्या है देखते रही है पूरा वीडियो giveaway live है आप लोग जीच सकते हैं तीन gaming mouse with mousepads नीचे link में आपको gleam.io का link मिल जाएगा जहाँ पे आप लोग इस giveaway में हिस्सा ले सकते हैं दू subscribe to that channel अगर आप लोग एक नया gaming mouse और mousepad चाहिए तो क्या है नए इस update में stay tuned अप में से बहुत सारे नए viewers होंगे मैं उन दशेगों का स्वागत करता हूँ मेरे चैनल TechTubeLight पे मैं हूँ Professor Tech and अगर आप लोगों ने ये चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो definitely कर लिजे क्योंकि TechTubeLight इंडिया का एक मात्र ऐसा tech channel है जो आपको सचाहीं बताता है ना कि कुछ ऐसी चीज़ है जिससे आपको future में problems हो ये सारे opinions मैंने खुद के experience से बने हैं और मेरे benchmarks काफी dedicatedly किये जाते हैं कोई जोल नहीं कोई जाल नहीं no product misleads सिर्फ honest reviews and opinions तो चलिए शुरू करते हैं dark mode file explorer windows के लिए dark mode आचकल हर चीज में आ रहा है यहां तक की YouTube वगरा सारे apps जितने भी आप देख रहे हूं सब पर dark mode आ रहा है तो Microsoft ने जब दो साल पहले अपना anniversary update दिया था windows 10 के लिए तो उसमें dark mode था बट वो file explorer पे नहीं चलता था now windows version 1809 के साथ अब आपको एक complete dark mode मिलता है जिसके लिए आपको settings, personalization and colors में जाना पड़ेगा and आपको अपना default app mode option में dark mode चुनना पड़ेगा this is quite interesting and quite nice all the way हाला कि मैं चाता था कि थोड़े से और tweak options इसमें को मिले because जो colors है वो बहुत जादा dark है and मेरे को तो specifically पंडे में काफी issues हो रहे थे तो I would really want कि इस dark mode में थोड़े से customization options ये जिसके अंदर आप colors को थोड़ा सा और contrast जिनका कम कर सके and brightness थोड़ा सा कम कर सके however this was a very nice feature the second very most important update is the phone app और the your phone app इसका मतलब अब आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने PCs से अपके android phones पे messages send and receive कर सकते हैं तो क्या आप लोग भी उन में से हैं जिन्हें अपने phone में message करने में बहुत आलस आता है मैं तो हूँ and अपने जैसे बंदों के लिए ही windows ने दिया है एक नया phone app इसको use करने के लिए आपको अपने android phone and अपने PC पे your phone app install करना पड़ेगा इसके बाद आप अपने PC से सीधे अपने android phones के messages को बेज and receive कर पाएंगे बहुत ही सही feature है पर बात यह है कि अपने देश में कितनी लोग इस feature का use करते हैं corporate वाले जो लोग हैं जो laptop पे जाहतर रहते हैं उनके लिए तो यह काफी helpful feature होगा however real life में हम लोग जो जाहतर phone savvy है and phone जाधा लोग के पास है तो उन लोग के लिए कितना useful रहेगा कि नहीं that we have to see however this is a very nice and time saving feature next हम लोग बात करते हैं start menu के कुछ search improvements की तो अगर आप लोग start menus use करते हैं तो आपको एक बहतर experience मिलेगा how is that इसका मतलब यह है कि जब भी आप start menu से कुछ भी search कर रहे हैं तो उससे related और जाधा चीज़े आपके सामने present करेगा start menu मतलब जैसे आप पहले google करते थे ठीक उसी type का experience मिलेगा आपको start menu में यानि एक compact pit जिसके अंदर bing search engines integrate हो रहा है आप जो भी search करते हैं वो आपको different tabs के अंदर आपको पूरी list मिल जाती है यह काफी killer feature है और मेरे जैसे आलसी लोगों के लिए जिने windows की दबाग search करने का आदत है उनके लिए यह काफी important हो सकता है because this will save real time and अगर bing search engine आपको google search engine जैसा ही effect दे रहा है without even opening chrome so that is how you change some basic things across change कर सकते हैं ताकि लोग आपकी services को जादा use कर सके so I just want to ask Microsoft क्या आप Google को replace करना चाहते हैं तो चलिए चलते हैं अपने next feature की तरफ and this is really nice अगर आप लोगों को PC screen में देखने में थोड़ा issue रहता है या फिर बहुत जादा high resolution का 4K display आप लोग यूज कर रहे हैं तो text को देखना काफी मुश्किल हो जाता है इससे पहले अगर हम लोगों को कुछ change करना होता था तो DPI scaling में जाके सब कुछ बढ़ा या कम कर सकते थे however text को individually करने का कोई option नहीं था अभी हमारे पास एक तरीका है जहां पे हम display settings में गूमने के बजाए सीधा settings ease of access and display पर जाते हैं जहां पे आप अपने font के akar को बढ़ा या कम कर सकते हैं slider का use करके सिर्फ apply button दबाना है एक दम easy it's very nice and very helpful for a lot of people next feature की बात करते हैं this is the new snip and sketch tool now मैं snipping tool का use बहुत जादा करता हूँ मतला हर चीज के लिए I use snipping tool because that is the easiest way around however snipping tool को snip and search नामक एक नए और भहतर screen grab tool में बढ़ाया गया है यह आपको एक screenshot लेने का interface देता है और फिर उसी interface में shot को तुरंत edit, note या share करने का option देता है मैं snipping tool का जैसे की मैंने बताया काफी बढ़ा fan हूँ however we have to see मैं snip and sketch का use करूँगा and देखते हैं कि मुझे यह पसंद आता है कि नहीं and how useful it can be now the next app which is very nice and मैं यह बहुत पहले से चाता था that was clipboard history and cloud sync what's that? clipboard हमेशा से windows का एक बहुत important part रहा है and मुझे हमेशा से यह complaint था कि जब भी मैं कोई नया चीज़ copy करता हूँ तो पुराना जो सामान है वो गया भो जाग इसलिए मेरे PC में आपको बहुत जगा सारे folders के अंदर text file word files different तरह के files दिखेंगे जो कि बहुत ही hapizzards है and मुझे कभी-कभी मैं अगर उसको reuse करना चाहूं तो मुझे मिले गई but now clipboard एक से जादा चीज़े safe कर सकता है and अगर आप लोग चाहते हैं तो एक से जादा devices में भी आप अपने clipboard को sync कर सकते हैं करना चाहते हैं कि नहीं यह आपके उपर है because privacy related काफी issues रहेंगे and it's really a thing जो आप पे heavily effect डाल सकता है अगर किसी तरह से कोई भी चीज़ compromise होता है तो however अगर आप करना चाहते हैं तो settings के अंदर system and फिर clipboard पर जाके आप clipboard history and sync across devices को on कर सकते हैं अगर आपको access करना है अपना clipboard तो windows button के साथ V button दबाएंगे तो वो on हो जाएगा and final जो improvements की हम लोग बात कर रहे हैं इस feature update में वो है Microsoft Edge के improvement Windows 10 के हर version के साथ Edge को हर time पर updates मिलते हैं but इस version में उन्होंने कुछ अच्छी चीज़े दी हैं जैसे कि default PDF reader काफी सही कर दिया गया है आपको basic editing के options मिलते हैं and इसके अंदर now you have the option जहां पर आप सारे वीडियो का auto play video, auto play music या दूसरे मीडिया को अपने आप से run करने के लिए रोक सकते हैं so this is really nice and Edge में ये सारी चीज़े पहले से मिलने चाहिए थी however देर आए दुरस्त आए Microsoft kudos but speed पे कितना असर पड़ेगा that we have to check it out जब मैं इसको और जादा use करूँगा तो तो दोस्तों इसके अलावा और भी बहुत सारे updates हैं इस build में मेरे लिए ये सारे features काफी interesting थे and इन में से कुछ तो life changing मी है आप लोगों के लिए है की नहीं बताइए मुझे comments में फिर मिलते हैं अपने के लोग वीडियो में stay awesome, stay safe, stay sexy, peace out